पूरा एपिसोड देखने के लिए सुनी ले वाब डाउनलोड करें युक्ती मैं जो इंफर्मेशन तुम्हें देने जा रहा हूँ यह बहुत साधा संसिटिव है जब कोयल अपरॉड थी तो वहाँ उसका किसी के साथ अफेर हुआ और वो प्रेगनेंट हो गई और बाद में उसे अबॉर्शन भी करवाना पड़ा अंकल इस नियूस का तो बहुत बड़ा धुमाका होगा और डीजी की शैतानी तोली को तोड़ने के लिए बस एक एक ऐसी ब्लास की ज़रूरत थी हमें और इस नियूस का ऐसा इंपैक्ट होगा कि इनका जो आपस में ट्रस्ट है नो वो चक्ना चूर हो जाएगा और इन लोगों को पता भी नहीं चलेगा कि आखिर में वार हुआ कहां से था अंकल आपस ये आउन्वलोप गार की ताईची को कूरियर करवाईए बाकि मैं संभाल लूँगी कोयल तुम्हारे इन कारणामों के बारे में सुनते ही गारगी ताईची सबसे पहले ये शादी तोड़ भाईगी और फिर तुम जो ये अलाइंस बनाने वाले थे ना ये अलाइंस जो मेरे लिए खत्रा हो सकती थी वो अलाइंस बनने से पहले ही चकना चूर हो जाएगी मुलतानी अंकल ने एविडिन्स पार्सल कर दिया है टीजे, योर काउंटडाउन बिकिन्स नाओ अब अस देखते जाओ, आगे आगे होता है क्या मामी, मैं एक्स्प्लेइन कर सकता मेरी बात तो सुनुआ, ममी, मैं कुछ गलत नहीं कर रहे हूं क्या कर रहे हूं? छोड़ मुझे यही तो रखाखा क्या कर रहे हूं? क्या डूंड़ रहे हूं? यह तो बताओ यह थो बगогे यह, यह! संसकाँ इन कुछ सुनुआ यह यह वुव बोल अपने पापा को, बता दे उन्हें, कि जो तु कर रही है, वो सही कर रही है, बता अपने पापा को, कि अपने स्वार्त के लिए, अपनी जीत के लिए, तु एक लड़की पर कीचर उछालने जा रही है, बता अपने पापा को, कि तु इतना गिर गई है, नजरें क्यों चुरा रही है तू, तुझे लगता है तू सही कर रही है न, तो आखों में आखें डाल कर बता अपने पापा को, कि अपनी जीत के लिए सब के सामने एक लड़की को बेजजद करना सही है, पैटा तुझे दिख नहीं रहा है, कि तेरा ऐसा करने से उस लड़क पर क्या बीतेगी? नहीं, मेरी युविका इतनी गिरी हुई हरकत नहीं कर सकती, ये भारोसा था, तेरे पापा का तुझ पर बूल गई, युविका, तुझे क्या लगता है, कि इन लोगों ने तेरे पापा बड़े फूल बरसाए थे, युविका आप तो तू भी जानती ह युविका है, कि कैसे उनकी आस्ता, उनके चरत्र, उनके विश्वात तो रौन दिया था इन लोगों ने, उन पर कितने दाग लगाये थे, बडले की आग में जलकर वो हैवान बन सकते थे, शिकिन प्रेम जानते थे, कि हैवान बनकर भले ही वो जीत जाये, लेकिन अपनी आत्मा से वो हमेशा के लिए हार जाएगी पर अपनी आत्मा से हारना उने गवारा नहीं था इसलिए सब को छोड़ कर हम सब को लेकर वो यहां से दूर चले गए और उनके इस फैसले पर मुझे हमेशा गर्ब है और गर्ब रहेगा पिटा मैं मानती हूँ कि हमारे साथ बहुत बुरा हुआ है अन्याय हुआ है लेकिन तू अपनी परवरिश भूल गई पापा और मैंने हमेशा तुझे सिखाया है पताया है कि अच्छे और बुरे इंसान में सिर्फ समीर का अंतर होता है और पिटा तू तू अपना समीर ही बेचने चली गई इस जंग में उस लड़की पर कीचड उचाल कर उसकी इस्जत को बेज़त करके शायद तू जीत जाए लेकिन वो जीतने वाली तू नहीं मेरी युविका नहीं होगी कोई और होगी पिटा भगवान राम ने रावन को मारा था लेकिन उससे बड़ा राक्षस बनकर नहीं इस बात को समझ अपना जमीर बेचकर भले ही तू जीत जाए पर प्रेम का विश्वास उनका गुरूर हमेशा के लिए हार जाएगा क्या हो अडी ये रुक क्यों गए आपने के वास सुने नहीं आइस नाथिंग अगर तुछ में सारा से भी मेरी युविका बची है तो अपने जमीर को बचा लेना पिटा तो अपने में तो अट्वड़ कि आपाएगी ये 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 क्यों वाथ क्या डेजे, हुआ के है तुम्हें? फिर उस तरफ क्यू देख रहे हो? कुछ ने, लेट्स जिस्ट गो, मॉम वेट कर रहे हैं, पता नहीं अब उने कोल के बारे में क्या बताना है? पर मॉम है कहां, रूमे तो थी नहीं है? आओ, शम्बो से बात हुए कि उसने गा था लिविंग रूमे हमारा वेट कर रहे हैं, शालोग मॉम, इतना अजेंट आपको क्या बताना है जो हम दोनों को यहां बुला है आपने, बताओ आपको कोल के बारे में गुछ बताना था, बताओ, बताती हूँ, वो दोनों तो आजे हैं कौन दोनों? नित रात गय किसे बुला लिया तुमने गारगी? कौन आ रहे हैं? हम दोनों अपा, उझे हैसे करना होगा अथ तो समझ रहो ना मुझे? I have to do this जागूम नहीं चाहिए भूमी माम को जो इंजेक्शन दिया जा रहा है, वो इंजेक्शन सही नहीं है जोकती माम महाजंस नहीं चाहते है, भूमी माम कभी ठीक हूँ मैं जो कर रहे हूँ बापा, वो वो पिल्कुल सही है इन लोगोंने हमारी फैमली को भरबात करके रखती है तो मैं जो कर रहे हूँ, वो पिल्कुल सही है पापा, आज़न को भी श्री कृष्ण नहीं यही घा था kol मद में इन сाफ माने के रास्ते में सही और गलत के माई ने कुछ ऑर होते है इसमें फराक होता है पापा, अंगों ने मुझे मारने की कोशिस की है मम्मी को मारने की कोशिस की है मेरे भाई, मेरे बहन उनके खौफ में जीरे तो वो जो करें वो सही और मैं जो करूँ वो गलत ऐसे कैसे हो सकता है बाबा जो कर रही हूँ वो सही कर रही हूँ जो कर रही हूँ जो कर रही हूँ